प्रिय भाई बहनों, मेरी तरफ से जय मसीह की। आइए हम शाम की प्रार्थना में चलते हैं। मेरा विश्वास है इस प्रार्थना के द्वारा और खुदावंद के पाक कलाम के द्वारा आज आप सेम नहीं रहेंगे। हालेलुया। प्रिय भाई बहनों, हम दिन भर अपने हालातों से लड़ते और जीतते हैं, ये हमारा विश्वास है। पर कभी कभार जब हम अपने हालातों से लड़ रहे होते हैं तो हमारा जो मनोबल होता है वह कमज़ोर पड़ जाता है। हमें ऐसे लगता है कि हमें कोई संभालने वाला नहीं है। हमें ये तो पता कि परमेश्वर हमारे संग है, पर जब हम शरीर की बात में आते हैं तो हम अपने आप को निर्बल देखते हैं। हमारा भरोसा टूटने लगता है कि परमेश्वर तो सबका न्याय करता है, मेरा किस दिन न्याय करेगा। आइए प्रिय भाई बहनों, आज के वचन के द्वारा हम जानेंगे कि परमेश्वर हमारा कैसा न्याय करता है। वो सबका न्याय करता है, वो किसी से पक्षपात नहीं करता, वो सबसे एक सा प्रेम करता है। हालेलुया। प्रिय भाई बहनों, मैं आज की अपने जीवन की गवाही देना चाहती हूँ। मेरा विश्वास इस गवाही के द्वारा आप प्रभु के में और विश्वास में बढ़ोगे और प्रभु के अनुग्रह को लेंगे। हालेलुया। प्रिय भाई बहनों, कल रात की बात है जब मैं शाम को टहल रही थी और टहलते वक्त क्या हुआ, मेरा जो पैर था वो एक घंटे में पड़ गया और मैं मुंह के बल गिरी और मेरा पाँव वो मोड़ोड़ा गया, चोट आई उस पैर में और मैं दर्द के साथ बेहाल थी और मेरे पास आसपास कोई भी नहीं था। रात थी, अंधेरा था और कोई मुझे देखने वाला भी नहीं था और मैं कुछ मिनटों के लिए सुध बुध होगी धरती पर और मुझे ये दिखाई पड़ रहा है कि जैसे मेरी आज मेरी अंतिम दिन रात होगी। प्रिय भाई बहनों, जब हम परमेश्वर पर भरोसा रखते हैं तो परमेश्वर हमारे जीवन के एक अनुग्रह करता है, एक दया का बड़ा हाथ हमारे ऊपर रखता है। और मैंने वो कल रात को अपने ऊपर देखा, जब मेरी आंख खुली और मैं देखा कि मैं धरती पर लेटी हुई हूँ और मेरे आसपास कोई भी नहीं है, क्योंकि अंधेरा था, मैं घर से दूर थी। घर वालों को लगा मैं तो टहल रही हूँ। प्रिय भाई बहनों, अचानक से एक आवाज़ आती है और मैं फिर से खड़ी हो जाती हूँ। मैं खड़ी तो नहीं हो जा रहा पर शरीर में मेरे एक जान आ जाती है और फिर मैं दौड़ के आवाज़ लगाती हूँ ऊंचे शब्द से कि मुझे बचाओ। फिर सब दौड़े चले आते हैं, सब दौड़े चले आते हैं मेरी ओर और, और कोई मुझे उठा रहा है, कोई मुझे कुछ कर रहा है, कोई मुझे कुछ कर रहा है। मतलब जितने गली मोहल्ले के लोग थे वो सब भागे चले आते हैं मेरे पास और सब मुझे डॉक्टर के पास लेके जाते हैं। प्रिय भाई बहनों, परमेश्वर का वचन कहता है यहोवा मनुष्य की कल्पनाओं को जानता है कि वह मिथ्या है। हे या क्या ही धन है वह पुरुष जिसको तू ताड़ना देता है और अपनी व्यवस्था सिखाता है। हालेलुया। प्रिय भाई बहनों, कभी कभार हमारे जीवन में ऐसे हालात हो जाते हैं, हमें तोड़ने के लिए हम ऐसी स्थिति में चल जाते हैं, हमारा शरीर या हमारी मतलब हमारे घर की प्रॉब्लम या कुछ भी प्रॉब्लम इस हद तक चलते हैं, हमारे सहने से वो सब कुछ बाहर हो जाता है। पर परमेश्वर का वचन क्या कहता है कि यहोवा मनुष्य की कल्पनाओं को जानता। उस वक्त मैं थोड़ी थोड़ी स्ट्रेस में थी, ये जानते हुए कि परमेश्वर मेरे संग है, फिर भी मैं कहीं ना कहीं स्ट्रेस में थी। और यह क्या कहता है कि क्या है वह धन्य वह पुरुष जिसको तू ताड़ना देता है और उसकी व्यवस्था, उसे व्यवस्था सिखाता। परमेश्वर मुझे इन दिनों में प्रिय भाई बहनों सिखा रहा है कि कैसे हम दुखों में रहकर बने रहते हैं परमेश्वर में, विपत्ति में रहकर हम छोड़ते नहीं हैं, पीछा नहीं छोड़ते हैं, तो परमेश्वर हमारे लिए अपने दूतों को खड़ा करता है। परमेश्वर ने अचानक मेरी आँख को खोला उस वक्त, अचानक अब मुझे आवाज़ आती है और उस आवाज़ को सुन के मेरी आँख खुल जाती है, वरना मैं रात पर वहाँ लेटी रहती, किसी को पता भी नहीं चलता अंधेरे में। अचानक से आवाज़ आती है और मैं आवाज़ लगाती हूँ कि मुझे बचाओ, वो सब भागे आते हैं। परमेश्वर क्या करता है, हमें अपनी व्यवस्था सिखाता है कि मैं कैसा परमेश्वर हूँ, मैं कितना दयावान परमेश्वर हूँ। परमेश्वर के वचन में लिखा, क्योंकि तू उसकी क्योंकि तू उसको विपत्ति के दिनों में उस समय तक चैन देता रहता है जब तक दुष्टों के लिए गड्ढा नहीं खोदा जाता। ये मेरे लिए प्रिय भाई वचन है। मुझे पता परमेश्वर मुझे क्यों कह रहा है ऐसा, मुझे वो मुझे क्यों चैन दे रहा है। अभी मैं अभी रेस्ट में हूँ पूरी तरह, और परमेश्वर ने मुझे भरोसा दिलाया ये विपत्तियां कुछ नहीं है, मैं तेरे आगे सब कुछ जो भी तेरी समस्या है उसमें एक गड्ढे में मैं डाल दूंगा। हालेलुया। अगर मेरी तरह आप भी प्रिय भाई बहनों इस समय हैं तो मत डरिए, मत घबराइए, मेरा परमेश्वर आपके संग है। मेरा परमेश्वर आपको छुड़ाने की ताकत रखता है। उसने मुझे छुड़ाया, वो आपको भी छुड़ाएगा। आपने बाइबल में पढ़ा सेवक संतों नबी दासों के बारे में कैसे परमेश्वर ने उनके जीवन में बड़ा काम किया। वो अपने आप को तुच्छ समझते थे, पर परमेश्वर उसके जीवन में बड़ा काम करके उसे लोगों में पतवंता बना दिया, लोगों में उन्हें राजा बना दिया, उन्हें नबी, उन्हें दास बना दिया लोगों के सामने। अगर आप अपनी परिस्थितियों से हार चुके हो तो मत डरना, मेरा परमेश्वर हर परिस्थिति को, हर हालात को बदलने की ताकत रखता है। हालेलुया।
मेरा विश्वास मेरी इस गवाही के द्वारा आप काफ़ी ज़्यादा मोटिवेट हुए होंगे। और परमेश्वर के जो वचन है कि क्या वे धन्य पुरुष जिसको तू ताड़ना देता है, जिसको परमेश्वर ताड़ना देता है, इसका मतलब हम धन्य गिने जाते हैं। जब हम दुखी होते हैं, प्रभु को जानते हुए, प्रभु के कानूनों के ऊपर चढ़ते भी हैं, सब कुछ हम सही कर रहे हैं, फिर भी हमारे साथ ऐसा हो रहा है, तो उसे आनंद की बात समझिए प्रिय भाई बहनों। हालेलुया। आइए लास्ट प्रार्थना में चलते हैं, शुक्रगुजारी करते हैं अपने परमेश्वर प्रभु यीशु मसीह यहोवा परमेश्वर का। और हम प्रभु से कहते हैं कि प्रभु जितना भी शैतान हमारे पीछे लगा है हमें घात करने के लिए, चुराने के लिए, आज पिता इस प्रार्थना के द्वारा शैतान की जो भी चालें हमारे जीवन से नाश हो जाए, नष्ट हो जाए। सर्वशक्तिमान दयावान दयालु कृपालु महासामर्थी पिता प्रभु यीशु मसीह, हम आपका धन्यवाद करते हैं पिता। इस शाम की सुंदर प्रार्थना में हम तेरे चरणों में आते हैं पिता परमेश्वर। और खुदा तेरे वचनों के अनुसार तूने कहा कि मैं विपत्ति के दिनों में जो तू परेशानी में है, दुख में है, मैं उस विपत्ति को एक गड्ढा खोद के उसमें सबको डाल दूंगा और तुझे सुख की नींद दूंगा, चैन दूंगा। आज प्रिय भाई बहनों, अगर आप भी मेरी तरह हैं, परमेश्वर आज रात आपको भी सुख की नींद देगा, आपको भी चैन देगा। हालेलुया। रे बे शेखिला रबा शेखिला रबा रबा शेखिला रासा खाला रबा रबा शेखिले रे बे शेखिले रे बे। Thank you Jesus, thank you Jesus, thank you Jesus, thank you Jesus. पिता परमेश्वर, जितने लोग परेशान हैं, दुखी है अपने हालातों से, अपनी परेशानियों से, पिता परमेश्वर आज पिता तेरा आनंद, तेरा फेवर इनके ऊपर आए पिता, तेरे दूत इनकी रक्षा करे खुदा, तेरे दूत इनके सब मसलों को देखे मेरे सामर्थी परमेश्वर। तेरा बड़ा हाथ, तेरा जलाली हाथ पिता परमेश्वर इनके ऊपर आने पाए और ठहरने पाए प्रभु यीशु तेरे सामर्थ्य में। अपनी विपत्तियों में, दुखों में, तकलीफों में पिता परमेश्वर ये भरोसा ना छोड़ने पाए, बल्कि ये और बढ़ते जाएं और बढ़ते जाएं और तेरे मसीह को पाते जाएं प्रभु यीशु तेरे सामर्थी नाम में पिता परमेश्वर। प्रभु तू इनकी अगुवाई कर खुदा, तेरा आत्मा इनकी अगुवाई करे मेरे परमेश्वर। जैसे एक माँ अपने बच्चे को छोड़ती नहीं, हम जानते पिता परमेश्वर तो माँ से भी बढ़कर है, तो हमें नहीं छोड़ता, नहीं त्यागता। मेरा विश्वास है प्रभु परमेश्वर तो हमें कभी नहीं छोड़ेगा, कभी नहीं त्यागेगा पिता परमेश्वर। धन्यवाद करते पिता, धन्यवाद करते, दिलेरी हिम्मत और ताकत देने के लिए, मसा देने के लिए धन्यवाद करते हैं। मांगते हैं प्यारे पिता प्रभु यीशु मसीह के मधुर और जलाली नाम में। सब बोलिए आमीन, आमीन, आमीन। हालेलुया। आप सब ब्लेस है। इसी तरह चैनल पर बने रहे। सुबह और शाम प्रार्थना को सुनिए, मेरे साथ मिलकर आराधना में चलिए। मेरा विश्वास जैसे मैं छूट रही हूँ, आप भी छूट रहे हैं प्रभु यीशु मसीह के मधुर और जलाली नाम में। सब बोलिए आमीन, आमीन। God bless you all.